Biodiversity यानी कि जैव विविधता भाग दो। पिछली वीडियो में हमने समझा कि जैव विविधता क्या होती है और जैव विविधता कितने स्तर पर पाई जाती है। दूसरा हमने देखा कि भारत एक मेगा बायोडाइवर्स नेशन यानी कि जैव विविधता से पूर्ण देश क्यों है और जैव विविधता से पूर्ण होने के कारण भारत में बहुत ज्यादा Biodiversity यानी कि पेड़ पौधे जीव जंतु पाए जाते हैं। इसके हमने कारण भी समझे। कारण ये थे कि 10 बायोजियोग्राफिकल जोन्स हमारे भारत में हैं, यानी कि 10 ऐसे जैव भौगोलिक वर्ग हैं जहां पर विभिन्न प्रकार की जैव विविधता पाई जाती है। दूसरा, Biodiversity भारत में बहुत ज्यादा है क्योंकि Biodiversity के सक्रिय क्षेत्र यानी कि हॉटस्पॉट्स भारत में पाए जाते हैं। एंडेमिक SPECIES यानी कि क्षेत्र सीमित प्रजाति भी भारत में बहुत है और साथ ही साथ संकटग्रस्त प्रजातियां भी भारत में अत्यधिक पाई जाती हैं। फिर तीसरा हमने समझा कि जो जैव विविधता है उसका क्या महत्व है। तो जैव विविधता का महत्व इकोलॉजिकल यानी कि पर्यावरण हेतु, दूसरा इकोनॉमिक यानी कि आर्थिक रूप से भी जैव विविधता अत्यंत महत्वपूर्ण है। जैव विविधता का महत्व सोशल यानी कि सामाजिक मूल्य के लिए भी है, एथिकल यानी कि नैतिक मूल्य के लिए, एस्थेटिक यानी कि सौंदर्य मूल्य में भी बहुत होता है। साथ ही हमने देखा कि भारत में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जंगल में जिनको पूजा जाता है और ये पवित्र उपवन यानी कि सेक्रेड ग्रोव्स के नाम से जाने जाते हैं। इस वीडियो में हम समझेंगे कि जैव विविधता को क्या खतरा है यानी कि THREATS TO BIODIVERSITY। तो Biodiversity यानी कि जैव विविधता को बहुत सारे खतरे हैं, जैसे कि HABITAT LOSS यानी कि आवास की कमी बहुत है। दूसरा, काफी सारे जीव जंतुओं का शिकार होता है यानी कि वो पोचर्स यानी कि POACHING का टारगेट बनते हैं। तीसरा, जैव विविधता इसलिए भी कम होती जा रही है क्योंकि ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट्स हमारे देश में बढ़ते जा रहे हैं। ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट्स का मतलब है मानव और वन्य जीवन के बीच कुछ प्रतिस्पर्धा होना, जिसकी वजह से एक प्रजाति दूसरे को नुकसान पहुंचाती है। फिर Biodiversity इसलिए भी कम हो रही है क्योंकि हमारे जंगलों में कुछ आक्रामक प्रजाति यानी कि इन्वेजिव SPECIES आ रही है, जिनकी वजह से जो लोकल प्लांट्स हैं जंगल के वो उग नहीं पाते। लास्टली हम यहाँ पे देखेंगे कि करंट मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस क्या है, यानी कि ऐसा क्यों होता है कि सामूहिक रूप से कई सारी प्रजातियां एक साथ खत्म होती चली जाती हैं। इससे अगली वीडियो में हम समझेंगे कि Biodiversity कंजर्वेशन स्ट्रैटेजीज यानी कि जैव विविधता को बचाने के कौन-कौन से तरीके हैं। साथ ही साथ हमारे देश में कुछ अहम परियोजना चल रही हैं जीव जंतुओं को बचाने के लिए, जैसे project tiger scheme, project elephant, vulture breeding programme, great Indian bustard etcetera. तो इन सभी को हम डिटेल में पढ़ेंगे।
तो THREAT TO BIODIVERSITY यानी कि जैव विविधता को खतरा। तो जितने भी हमारे आसपास जीव जंतु पेड़ पौधे पाए जाते हैं वो हमें अनेक प्रकार से सुविधाएँ दे रहे हैं, जैसे कि पेड़ पौधों के होने की वजह से जो पर्यावरण है वो संतुलित रूप से चलता रहता है। साथ ही साथ जीव जंतु जितने होंगे उतने ही अच्छा हमारा पोषण चक्र होगा, यानी कि न्यूट्रिएंट साइकिल जैसे कार्बन साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल, ये सब बहुत अच्छे और सुचारू रूप से चलती रहेंगी। पेड़ पौधों की वजह से एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में सामाजिक मूल्य भी जा पाता है, यानी कि जो हमारी परंपराएँ पेड़ पौधों से जुड़ी हुई हैं वो भी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जा पाती हैं। और हमें सौंदर्य या खुशी मिलती है इतने सारे पेड़ पौधों को देखकर, क्योंकि हरा भरा जंगल या हरा भरा एरिया हमेशा खुशी और सौंदर्य को बढ़ाता है। तो जो हमारी जैव विविधता है वो अभी खतरे पे है, बट इसको समझने के लिए हमें ये देखना होगा कि जैव विविधता की शुरुआत पृथ्वी पे कब हुई, ऐसी, ऐसा कब हुआ कि पृथ्वी पे इतनी सारी प्रजातियाँ बन गई। तो हमारा जो नेक्स्ट जो प्रश्न है वो ये है कि how life originated on earth, यानी कि ये धरती पर जीवन की शुरुआत कब हुई और कैसे हुई। महाविस्फोट सिद्धांत यानी कि बिग बैंग थ्योरी के अनुसार 14 बिलियन साल पहले जो हमारा ब्रह्मांड था वो सिमटा हुआ था, पर 14 बिलियन साल पहले एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ और इस विस्फोट के कारण ही इसमें जो ब्रह्मांड में सिमटा हुआ हर एक कण था वो फैलता चला गया, जिसके स्वरूप ब्रह्मांड की रचना हुई। इसी के बाद पृथ्वी और अन्य ग्रह बने। इस धमाके से अत्यधिक ऊर्जा का उत्सर्जन हुआ। यह ऊर्जा इतनी अत्यधिक थी कि इसके प्रभाव से आज तक ब्रह्मांड फैलता ही जा रहा है। सारी भौतिक मान्यताएँ इस एक ही घटना से परिभाषित होती हैं, जिसे बिग बैंग सिद्धांत या महाविस्फोट सिद्धांत कहा जाता है। इसके बाद हुई पृथ्वी की रचना, और पृथ्वी हमारी जो है वो बहुत साल पुरानी है। तो अगर हम देखें तो 14 बिलियन साल पहले तो महाविस्फोट हुआ, जिसको हम बिग बैंग बोलते हैं। इसके बाद पूरा ब्रह्मांड बना और हमारी जो पृथ्वी है वो लगभग 4500 मिलियन साल पुरानी है। इस 4000 मिलियन साल पहले अगर हम देखें तो पृथ्वी पे कोई भी जीवन नहीं था। तो जीवन की शुरुआत पृथ्वी पे लगभग 500 साल पहले ही हुई है, यानी कि जो हम अपने आसपास पेड़ पौधे पशु पक्षी देख रहे हैं वो 500 मिलियन साल पहले ही हमारी पृथ्वी पर बने हैं। हमारी धरती का इतिहास बहुत ही पुराना है। यह माना जाता है कि हमारी धरती 4500 मिलियन साल पहले उत्पन्न हुई थी। अब इतने बड़े टाइम को या समय को समझने के लिए हमें कुछ समय के बड़े खंडों का प्रयोग करना पड़ता है। तो पृथ्वी के इतिहास को हम तभी समझ सकते हैं जब हम पृथ्वी के समय को कुछ खंडों में बांट पाएँ। तो इनमें से जो समय का सबसे बड़ा खंड है वो है हेडियन और आर्कियन। हेडियन आर्कियन के बाद जो दूसरा समय का बड़ा खंड आता है उसको हम बोलते हैं प्रोटीरोजोइक इयन। प्रोटीरोजोइक इयन के बाद जो समय का बड़ा खंड है उसको हम बोलते हैं फेनिरोजोइक इयन।
Phanerozoic eon, Proterozoic, Archean and Hadean ही हमारी धरती का इतिहास बता पाते हैं। पृथ्वी के इतिहास को जानने के लिए सबसे पहले देखते हैं हेडियन। हेडियन शुरू हुआ 4500 मिलियन साल पहले और यही साल था जब धरती की शुरुआत हुई। उस समय पृथ्वी पर कोई भी जीवन संभव नहीं था क्योंकि पृथ्वी एक आग का गोला हुआ करती थी। धरती पे बहुत ज़्यादा गर्मी थी और इतनी गर्मी में किसी भी जीवन का होना बिल्कुल मुमकिन नहीं था। फिर इसके बाद 4300 मिलियन साल पहले एक बहुत बड़ा धमाका हुआ, यानी कि एक बाहर का ग्रह हमारी पृथ्वी से टकराया, जिसके बाद पानी का उत्पन्न हुआ। तो जल के उत्पन्न होने से कुछ सूक्ष्म जीव जैसे बैक्टीरिया बनने लग गए। फिर समय का जो दूसरा बड़ा खंड है वो आर्कियन के नाम से जाना जाता है। आर्कियन की शुरुआत हुई 4000 मिलियन साल पहले और ये लगभग 2500 मिलियन साल तक चला। इस बीच जो सूक्ष्म जीव थे, जो ज़्यादा तापमान को भी झेल पाते थे, वो ही पृथ्वी पर पाए जाते थे। समय का जो तीसरा बड़ा खंड है वो है प्रोटीरोजोइक और ये प्रोटीरोजोइक लगभग 2500 मिलियन साल से लेकर 550 मिलियन साल तक जाना जाता है। इस बीच पृथ्वी पर पानी उत्पन्न हुआ और पानी के साथ साथ कुछ हरी काई जैसे जीव आने लग गए। अब हरी काई के उत्पन्न होने से ऑक्सीजन की मात्रा पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा बढ़ गई। ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ने से धीरे धीरे और जो जीव हैं वो पृथ्वी पर आने लग गए, यानी कि ऐसे जीव भी बनने लग गए जो ऑक्सीजन की मदद से अपना जो जीवन यापन है वो कर पाते थे। तो धरती में कई बार ऐसा हुआ कि इतना सारा जीवन होने के बाद फिर धरती में एक ऐसा क्लाइमेट चेंज हुआ या जलवायु परिवर्तन हुआ जिसकी वजह से धरती में जो उत्पन्न जीव थे वो सभी खत्म हो गए। यानी कि ऐसा मानते हैं कि 550 मिलियन साल पहले धरती फिर एक बर्फ़ की चादर से ढक गई और जो भी जीव पहले उत्पन्न हुए थे वो सभी खत्म हो गए। इसके बाद जो समय का बड़ा खंड है उसको हम बोलते हैं फेनिरोजोइक यानी कि दृश्य जीवी इयॉन। तो ये जो बड़ा खंड है इसको हम इयॉन के नाम से जान, जानते हैं और इस फेनिरोजोइक इयॉन के कुछ सब डिविजन्स हैं, यानी कि कुछ भाग हैं जिनको छोटे टाइम पीरियड्स कह सकते हैं और ये जो छोटे टाइम पीरियड हैं इनको हम इरा या महाकल्प के नाम से जानते हैं। तो फेनिरोजोइक जो इयॉन है उसको हम तीन महाकल्प में भाग कर सकते हैं, जिनमें से एक है पुराजीवी, दूसरा है मध्यजीवी और तीसरा नूतन जीवी।
तो पुराजीवी में फिर से कई सारे छोटे टाइम आते हैं जिनको हम पीरियड्स यानी कि कल्प के नाम से जानते हैं। तो ये जो है पुराजीवी के अंदर विभाजन हुआ है, इसको हम बोलते हैं पीरियड और ये कई कई प्रकार के पीरियड इस पूरे टाइम में दिखते हैं, जैसे कि Cambrian period, Ordovician period, Silurian, Devonian, Mississippian, Pennsylvanian, Permian. वहीं दूसरी ओर फेनिरोजोइक का जो दूसरा खंड है उसको हम बोलते हैं मध्यजीवी। तो मध्यजीवी का फिर विभाजन हम कर सकते हैं तीन भाग में, जिसमें से एक है ट्राइएसिक, दूसरा जुरासिक और तीसरा क्रिटेशियस। फिर इसके बाद जो फेनिरोजोइक का तीसरा भाग है नूतन जीवी या सीनोजोइक, इसके दो कल्प हैं, जैसे कि टर्शरी और क्वाटरनरी। तो इस फेनिरोजोइक का की खासियत यह है कि यह जो खंड है सबसे बड़ा खंड है और इसमें जीवन का सृजन हुआ और इसी में जीवन का विस्तार हुआ। तो अगर हम देखें कैम्ब्रियन जो हमारा टाइम पीरियड है या कल्प है जो कि पुराजीवी के अंदर आता है, इसमें एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ, एक तरीके से जीवन का विस्फोट हुआ और जीवन बहुत रूप से पैदा होना शुरू हो गया। ऑर्डोविसियन में आते आते इनवर्टिब्रेट्स का डाइवर्सिफिकेशन हुआ, यानी कि जो ऐसे जीव थे, छोटे जीव जिनमें बैकबोन तो नहीं होती, यानी कि बहुत रीढ़ की हड्डी तो नहीं होती, बट इसमें कैल्शियम पाया जाता है, तो उनके जो कुछ कैल्शियम के डिपॉजिट होते हैं जो इनके स्ट्रक्चर्स के रूप में दिखते हैं, पैरों के रूप में दिखते हैं, तो ऐसे जीव उत्पन्न होने शुरू हो गए। सिलूरियन समय में हमने पाया कि वेस्कुलर प्लांट्स आ गए। वेस्कुलर प्लांट्स ऐसे पौधे होते हैं जिनमें पानी का खींचना जाइलम के थ्रू होता है। उसी प्रकार जो फ्लोएम हो, फ्लोएम नाम के जो टिश्यूज होते हैं वो खाने को एक जगह से दूसरे पत्तियों में पहुंचाते हैं। फिर यहाँ पर मछलियां भी अनेक प्रकार की आ गई। फिर इसके बाद जो नेक्स्ट कल्प है वो है डिवोनियन कल्प, जो पुराजीवी के अंदर आता है। डिवोनियन कल्प में सीड प्लांट्स यानी कि बीज वाले पौधे उगने लग गए, एम्फीबियंस यानी कि मेंढक जैसे जीव आने लग गए, विंगलेस इंसेक्ट्स यानी कि ऐसे कीड़े जिनमें पंख नहीं होते उनका भी सृजन हुआ। तो इस टाइप से साइकस या ऐसे पौधे जिनमें सिर्फ बीज ही होता है, फूल नहीं होते, ऐसे वाले पौधे आने लग गए। साथ ही साथ इंसेक्ट्स कई तरीके के आ गए। इसके बाद जो नेक्स्ट कल्प है वो है पर्मियन। पर्मियन में आए सबसे पहले रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स यानी कि सांप, छिपकली टाइप के जो जीव होते हैं वो उत्पन्न होने लग गए। फिर पुराजीवी के बाद जो नेक्स्ट समय का महाकल्प है उसको हम बोलते हैं मध्यजीवी महाकल्प। मध्यजीवी के तीन भाग हैं, ट्राइएसिक, जुरासिक एंड क्रिटेशियस। तो ट्राइएसिक में हम मानते हैं कि कुछ पहले मैमल आए जो बिल्कुल रोडेंट यानी कि चूहे के प्रकार के दिखाई देते थे। जुरासिक में हमने पाया कि डायनासोर्स उत्पन्न हुए और बहुत टाइम तक डायनासोर्स इस जुरासिक समय में रहे। बर्ड्स, चिड़ियाओं के भी बहुत प्रकार आ गए और छिपकलियों के भी बहुत प्रकार से रूप मिलने लग गए।
क्रिटेशियस जो कल्प था, और ये जो कल्प है ये मध्यजीवी के ही अंदर आता है, इसमें फ्लावरिंग प्लांट्स यानी कि फूल वाले पौधे उत्पन्न हुए। फिर अब अगर हम इंसान की बात करें तो हमारा जो पृथ्वी पर जीवन है वो बहुत ही नया है। हम सिर्फ अभी मतलब हम बहुत नए हैं पृथ्वी पर। सीनोजोइक के वो भी क्वाटरनरी पीरियड में हम आए हैं। तो इंसान जो पैदा हुआ है वो अभी हुआ है और ये मतलब हम बिल्कुल ही नए प्राणी हैं इस पूरी पृथ्वी पर। परंतु नए होने के बाद भी हमने पृथ्वी पर इतना नुकसान पहुँचा दिया है कि समय को अगर हम देखें तो अब हमने पूरी की पूरी पृथ्वी पर कब्जा कर लिया है। हमने सारी प्रजातियों को खत्म कर दिया है। हमने अपने विकास के चक्कर में और जीव जंतुओं को बहुत हद तक नुकसान पहुँचाया है। मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस यानी कि सामूहिक विलुप्ति संकट, यह एक विशेष प्रकार की घटना होती है जिसमें एक छोटे से ही काल में बहुत सारी प्रजातियाँ विलुप्त हो जाती हैं। तो सामूहिक विलुप्ति संकट यानी कि मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस से सीधा जो जैव विविधता है उस पर असर पड़ता है और पृथ्वी के संपूर्ण जीवन में कमी आ जाती है। तो यह एक असाधारण घटना मानी जाती है। तो इस हमारी पृथ्वी के इतिहास में पाँच बार ऐसा देखा गया है कि जितनी भी प्रजातियाँ हैं वो बड़ी भारी मात्रा में कम हुई हैं। तो इसी को समझने के लिए हमें जियोलॉजिकल टाइम स्केल यानी कि पृथ्वी के इतिहास को देखना पड़ेगा। तो जैसा हमने पहले देखा, पृथ्वी का जो इतिहास है उसे बड़े खंडों में विभाजित किया जाता है। तो एक बड़ा खंड है हेडियन, जो कि साढ़े चार हजार मिलियन साल पहले से लेकर चार हजार मिलियन साल तक है। दूसरा है आर्कियन। आर्कियन शुरू होता है चार हजार मिलियन साल से लगभग ढाई हजार मिलियन साल तक। तीसरा बड़ा खंड है प्रोटीरोजोइक, जो ढाई हजार से 550 मिलियन साल तक माना जाता है। और इसके बाद आता है फेनिरोजोइक। फेनिरोजोइक जो इयॉन है वो एक बड़ा खंड है पृथ्वी का, जो लगभग साढ़े पांच सौ मिलियन साल से शुरू होकर अभी तक माना जाता है। तो इस बड़े खंड की खासियत यह है कि जितनी भी जैव विविधता है वो मोस्टली इसी खंड में उत्पन्न हुई है। तो फेनिरोजोइक ही इयॉन है जिसमें कई सारे कीड़े, मछलियां, फूल पौधे, इंसेक्ट्स और काफी सारे रोडेंट्स, कुछ फ्रॉग यानी कि मेंढक, कुछ ओशन की जो डाइवर्सिटी है वो हुई, और साथ ही साथ डायनासोर्स, चिड़िया, छिपकली, लिजर्ड्स वगैरह सब यहीं पर उत्पन्न हुई। सो पृथ्वी में अब तक पाँच बार मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस देखा जा चुका है, जिसमें पहला मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस ऑर्डोविसियन में देखा गया लगभग 450 मिलियन साल पहले। दूसरा जो सामूहिक विलुप्ति संकट है वो आया डिवोनियन में, तीसरा पर्मियन में, चौथा ट्राइएसिक टाइम पीरियड में और पांचवा देखा गया क्रिटेशियस टाइम पीरियड में।
तो अगर हम पहले, सबसे पहले मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस की बात करें तो वो ऑर्डोविसियन ऑर्डोविसियन फेनिरोजोइक का ही पार्ट है। इसी वाले टाइम पीरियड में लगभग 450 मिलियन साल पहले हमने देखा कि जितनी प्रजातियाँ थी उनमें से 60 से 70 प्रतिशत बिल्कुल खत्म हो गई पृथ्वी से और ये आइस एज के कारण हुआ, यानी कि पृथ्वी पर इतनी ज़्यादा बर्फ़ जम गई थी कि पृथ्वी पर जीवन संभव ही ना हो पाया। दूसरी बार जब सामूहिक रूप से प्रजाति विलुप्त हुई, वो देखी गई डिवोनियन में। डिवोनियन फेनेरोजोइक इऑन का ही भाग है, यानी कि एक बड़ा खंड फेनेरोजोइक के अंदर ही आता है डिवोनियन। यानी कि ये जो खंड है, इसके, इसमें लगभग तीन सौ पिछहत्तर से लेकर 360 मिलियन साल पहले ऑक्सीजन की भारी कमी हुई और इस ऑक्सीजन की कमी के कारण 75 परसेंट प्रजातियाँ विलुप्त हो गई पृथ्वी से। तीसरा मास एक्सटिंक्शन यानी कि सामूहिक विलुप्ति संकट आया पर्मियन टाइम पीरियड में। पर्मियन टाइम पीरियड में ऐसा माना जाता है कि लगभग 250 मिलियन साल पहले एक बड़ा एस्टेरॉइड पृथ्वी से टकराया, जिसके कारण 95 परसेंट से भी ज़्यादा प्रजातियाँ विलुप्त हो गई। चौथा संकट, विलुप्ति संकट आया ट्राइएसिक में लगभग 200 मिलियन साल पहले, और इस 200 मिलियन साल पहले हमने नोटिस किया कि कोई बहुत बड़ा वोल्केनो ज्वालामुखी फटा, साथ ही साथ एक बाहर का, पृथ्वी से बाहर का कोई पदार्थ पृथ्वी से टकराया, जिसके कारण 70 से 80 प्रतिशत की प्रजातियाँ विलुप्त हो गई। पांचवा मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस देखा गया क्रिटेशियस टाइम पीरियड में, जो फेनेरोजोइक बड़े खंड के अंदर ही आता है। तो लगभग 66 मिलियन साल पहले एक बहुत बड़ा एस्टेरॉइड पृथ्वी से टकराया और इसके कारण डायनासोर्स और अन्य 75 परसेंट प्रजातियाँ पृथ्वी से विलुप्त हो गई। अभी जो समय चल रहा है, ये छठे मास एक्सटिंक्शन यानी कि छठा सामूहिक विलुप्ति प्रक्रिया का चल रहा है और यह पहली बार हो रहा है कि इसमें एक साथ बहुत सारी प्रजातियाँ कम हो रही है, यानी कि हर दिन लगभग दस हज़ार से भी ज़्यादा प्रजातियाँ कम होती जा रही है। और पहली बार हम देख रहे हैं कि ये जो संकट है ये किसी जलवायु परिवर्तन या किसी बर्फ़ के होने से या किसी अन्य पर्यावरण कारणों से नहीं हो रहा, बट बल्कि यह पहली बार है कि एक प्रजाति होमोसेपियन नाम की प्रजाति यानी कि इंसान अन्य प्रजातियों के लिए खतरा बन रहे हैं और हमारी वजह से इतनी सारी प्रजातियाँ एक साथ विलुप्त हो रही हैं। तो ये जो सिक्स मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस है, इसका, इसकी जो रेट है यानी कि जो गति है वो बहुत तेज है। तो अगर हम इसको एक ग्राफ की मदद से देखें और ग्राफ के एक्स एक्सिस यानी कि नीचे की ओर हम साल दर्शाएँ साथ ही साथ वाई एक्सिस में हम देखें परसेंटेज, कितनी परसेंट से ये जो प्रजातियाँ हैं ये खत्म हो रही हैं, तो हम देख पाएँगे कि एकदम जैसे जैसे हमने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन किया लगभग 200 साल पहले, यानी कि 1800 साल से जब से हमने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी कि औद्योगिकरण किया, तब से प्रजातियों की मात्रा अत्यधिक कम होती जा रही है। हमने पाया है कि मैमल्स जैसे हिरण, शेर, ये सब मैमल्स हैं, ये मैमल खत्म होते जा रहे हैं, चिड़ियाओं की मात्रा कम होती जा रही है। साथ ही साथ वर्टिब्रेट्स भी कम होते जा रहे हैं। वर्टिब्रेट्स ऐसे जीव होते हैं जिनमें हड्डी होती है बहुत स्ट्रॉन्ग। तीसरे अन्य प्रजातियाँ भी बहुत तेजी से खत्म होती जा रही है, जैसे सांप, मेढक, मछलियाँ इत्यादि। तो ये एक चिंता का विषय है क्योंकि सिक्स मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस यानी कि ये जो छठा सामूहिक विलुप्ति संकट चल रहा है, ये इंसान की वजह से चल रहा है। हमने पेड़ पौधों को इतना ज्यादा नष्ट कर दिया है कि अब हमारी जो पौधों पर डिपेंडेंट प्रजाति थी वो खत्म हो गई है, और हम जो इंडस्ट्रीज में पेड़ पौधे यूज कर रहे हैं वो भी बहुत तेज गति से यूज कर रहे हैं और उनकी प्रजातियों की जो संख्या है वो निरंतर कम होती जा रही है। तो इस संकट से बाहर आने के लिए हमें जल्दी कुछ ठोस कदम उठाने की जरूरत है। जैव विविधता को अनेक प्रकार के खतरे मंडरा रहे हैं। अब जैव विविधता को सबसे बड़ा खतरा है आवास की कमी यानी कि लॉस ऑफ हैबिटेट का। हर प्रजाति को एक आवास की जरूरत होती है, परंतु मनुष्य के द्वारा अनेक प्रकार की गतिविधि की जाती है, जैसे पेड़ों को काटा जाता है, जंगलों को कृषि भूमि में बदला जाता है। साथ ही साथ विकास कार्य के लिए, औद्योगिकरण के लिए हम जंगलों को नष्ट कर देते हैं। तो जब इंसान के द्वारा ऐसी गतिविधि होती है तो इसका सीधा असर वन्य जीव जंतुओं के आवास पर पड़ता है और आवास निरंतर रूप से कम हो जाता है। अब कम आवास होने से या आवास सही रूप से ना होने से प्रजातियाँ नहीं ज्यादा सफल रूप से रह पाती और जल्दी उनकी जो संख्या है वो कम हो जाती है। तो अगर हम देखें तो पहले जो जंगल होते थे वो बहुत हरे भरे होते थे और अनेक प्रकार की उनमें पेड़ पौधे, प्रजातियाँ और अन्य वन्य जीव जंतु पाए जाते थे। परंतु धीरे धीरे इंसान की गतिविधि जैसे कि औद्योगिकरण या विकास कार्य या खनन प्रक्रिया यानी कि माइनिंग, उन सब के चलते हमने जंगलों को तो नष्ट कर ही दिया। अब जंगल के नाम पर हम छोटे से टुकड़े ही देख पाते हैं। तो जैसे जैसे विकास हुआ, जैसे जैसे औद्योगिकरण हुआ, उससे जंगलों में कुछ हद तक गैप्स बन गए और जंगल के नाम पर अब एक सिकुड़े हुए, समटे हुए ये कोने ही बचे हैं। इसी को हम बोलते हैं फ्रेगमेंटेशन। तो फ्रेगमेंटेशन यानी कि जैव आवासों का टुकड़ों में विभाजित हो जाना। तो जब जंगल पर्याप्त रूप से नहीं बच पाते तो बड़ी प्रजातियाँ जैसे हाथी, जिनको जंगल का बहुत बड़ा इलाका चाहिए होता है, वो बिल्कुल कम हो जाती हैं और ठीक रूप से उनमें जो प्रजनन प्रक्रिया है यानी कि रिप्रोडक्टिव रेट है वो भी कम होता दिखाई देता है।
दूसरा जो थ्रेट है वो है POACHING यानी कि शिकार का। तो शिकार मतलब गैर कानूनी रूप से प्रजातियों की हत्या करना, क्योंकि उनसे निकली जो वस्तुएँ हैं या उनसे निकले जो उनके शारीरिक भाग हैं वो काफी हद तक बाजार में बिकते हैं। तो ये जो गैर कानूनी शिकार है इसको रोकने के लिए अंतरराष्ट्रीय स्तर पर काफी सारे कानून भी शुरू हो चुके हैं, जिनमें से एक है CITES. CITES का मतलब होता है convention on international trade of endangered species of flora and fauna, यानी कि ये एक ऐसा कन्वेंशन है जो कि संकटग्रस्त प्रजातियों पर लगा हुआ है और संकटग्रस्त प्रजातियों से जुड़े किसी भी प्रकार के व्यवसाय पर रोक लगाता है या प्रतिबंध लगाता है। परंतु इतने अच्छे CITES जैसे कन्वेंशन या लॉज होने के बाद भी हम देख रहे हैं कि निरंतर रूप से शिकार बढ़ता ही जा रहा है। विश्व के कुछ ऐसे स्थान हैं जैसे कि साउथ अमेरिका, अफ्रीका, भारत या एशिया का वो हिस्सा जहाँ पर प्रजातियाँ बहुत ज्यादा हैं। अब प्रजातियाँ यहाँ से गैरकानूनी रूप से निकाली जाती हैं और दूसरे दूर इलाकों में भेजी जाती हैं, जैसे कि यूरोप, कनाडा, चाइना इत्यादि। तो इस तरीके से जो प्रजाति है उनका शिकार होता है और उनसे निकाले गए उनके शारीरिक भागों का तस्करी करी जाती है। तो इस पूरे व्यवसाय के चलते प्रजातियों की संख्या पर बहुत बुरा असर पड़ता है। ये एक बिलियन डॉलर का ट्रेड है, व्यवसाय है जो पूरे विश्व में फैला हुआ है। तो कमाने वाले बहुत लोग इससे मुनाफा कमा पाते हैं, परंतु इससे जो जनसंख्या है जीव जंतुओं की वो निरंतर कम होती जा रही है और ये एक खतरा और ये एक चिंता का विषय है। तो आजकल हम देख रहे हैं कि बाजार में कई सारे ऐसी वस्तुएँ हैं जो सीधे रूप से जानवरों के कुछ शारीरिक अंगों से निकाली जाती हैं। जैसे ये पहली जो आप दृश्य देख रहे हो ये है हाथी के टस्क यानी कि दांत से बनाए गए कुछ स्टैचूज यानी कि मूर्तियाँ और कुछ डेकोरेटिव आइटम्स। दूसरा जो फोटोग्राफ्स हैं ये है तितलियों से बनाए हुए। तीसरा ये जो बैग है ये सीधे क्रोकोडाइल यानी कि मगरमच्छ की खाल से बनाया गया है। चौथा ये जो स्टैंड हम पेपर वेट की तरह से यूज करते हैं ये राइनोसेरोस यानी कि एक, एक सिंग वाला या दो सिंग वाले जो गैंडे होते हैं उनके सिंगों से निकाला जाता है। तो ये एक चिंता का विषय है क्योंकि इतनी जागरूकता होने के बावजूद भी हम शिकार पर अभी तक पूर्ण रूप से रोक नहीं लगा पाए हैं। तीसरा जो जैव विविधता को खतरा है वो है मानव वन्यजीव संघर्ष के कारण। तो आजकल हम देखते हैं कि कुछ ऐसा कॉन्फ्लिक्ट होता है मानव के बीच और वन्य जीवों के बीच में जिसमें हमें हानि पहुँचती है या फिर जंगली जीवों को हानि पहुँचती है। तो human wildlife conflict is when encounters between human and wildlife lead to negative results such as loss of property, livelihood और इवन लाइफ। तो वन्य जीव और इंसान का जो ये कॉन्फ्लिक्ट है, यानी कि संघर्ष है, ये उन स्थिति को कहा जाता है जब इंसान और वन्य जीव एक दूसरे को क्षति पहुंचाएँ। जैसे हो सकता है एक दूसरे की जान ले ले, या हो सकता है कि इंसान या वन्य जीव के बीच में कुछ ऐसी टकराव हो जाए जिससे कोई जो जीविका का साधन है वो खत्म हो जाए। हो सकता है कि जो जीव है जैसे शेर, वो इंसान पर आक्रमण कर दे या इंसान जीव को समाप्त कर दे। तो इसी को हम बोलते हैं वन्य जीव और मानव संघर्ष। तो हालाँकि मनुष्य की गतिविधि का प्रभाव वन्य जीवों पर तो पड़ा ही है, परंतु अनेक स्थिति में वन्य जीव ने भी मनुष्य पर प्रभाव डाला है। ऐसे कई आंकड़े हैं जो दर्शाते हैं कि बाघ के कारण निरंतर इंसान की मृत्यु हो रही है। तो भारत का एक राज्य है वेस्ट बंगाल, वहाँ पर पिछले सालों में 22 मौत देखी गई बाघ के कारण। उसी प्रकार महाराष्ट्र में बाघ ने 18 लोगों की जान ली, उत्तर प्रदेश में 14 लोगों की, कर्नाटक में 12, मध्य प्रदेश में 11 और अन्य राज्यों में 14 लोगों की जान ली बाघ ने। तो टोटल जो जान गई है वो 91 पिछले कुछ सालों में। तो ये देखा जा रहा है कि ना सिर्फ इंसान जानवरों को नुकसान पहुंचाते हैं, बट कई बार जानवर भी इंसान पर हमला कर देते हैं। इसी को हम बोलते हैं मानव वन्य जीव संघर्ष। उसी प्रकार हमारे पास ऐसे आंकड़े भी हैं जो दर्शाते हैं कि हाथी ने भी कई बार मनुष्य पर अटैक किया है। ऐसा देखा गया है कि 2020 में इंसान ने 175 हाथियों की जान ली और हाथी ने 59 लोगों की जान ली। तो अब देखते हैं मानव वन्यजीव संघर्ष के क्या कारण हैं। तो पहला हमें देखना है कि शाकाहारी जीव अगर है तो क्या कारण हो सकता है इस संघर्ष का। ज्यादातर हाथी यानी कि शाकाहारी जीव लॉस ऑफ हैबिटेट यानी कि आवास की कमी को झेल रहे हैं। ऐसे में हम देखते हैं कि जो पहले उनका जंगल हरा भरा होता था जिसमें वो पूर्ण रूप से घूम पाते थे, वो अब है नहीं और जंगल सीमित और छोटे हो चुके हैं, टुकड़ों में बट चुके हैं। तो ऐसे में बहुत मुश्किल होती है हाथियों के लिए इतने छोटे से वन में रहना, और इसीलिए वो जंगल से बाहर आते हैं। और जैसे वो बाहर आते हैं, हो सकता है वहां पर कोई नागरिक हो जिस पर वो हमला कर दें। दूसरा कारण देखा जाता है कि शाकाहारी जीव इंसानों पर तब अटैक करते हैं जब उनके जंगलों पर अतिक्रमण किया गया हो। तो अगर जंगल ही ना बचे हों और जंगलों के बीच में जो जगह हो वो रेलवे के लिए या कुछ और चीज बनाने के लिए प्रयोग कर ली गई हो, तो ऐसे में अगर कोई रेलगाड़ी आएगी तो उससे डेफिनेटली देखा जाएगा कि हाथी की हत्या हो जाती है। तो ये जो कारण एक है शाकाहारी जीव से जुड़ा, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और जंगलों के अतिक्रमण एक बहुत बड़ा कारण बन चुका है इस पूरे संघर्ष के पीछे। तीसरा, availability of food in crop field, यानी कि खेतों में कई बार हम देखते हैं कि जीवों को आहार कुछ अच्छा मिल पाता है।
तो अब क्योंकि जंगल तो सीमित है, जंगल तो उतने बचे ही नहीं, तो खाने को खोजते हुए कई बार हाथी आसपास के जो खेत होते हैं उनमें घुस जाते हैं। तो जो वहाँ पर किसान होगा, उसके जो क्रॉप्स हैं, उसके जो ये जो खेत उसने लगाए हैं या जो कृषि के उत्पाद उसने लगाए हैं, उनको हानि पहुँचती है। तो फिर किसान इन इस हाथी पर, इन बेचारे हाथियों पर हमला करता है। तीसरा, high voltage fencing around agricultural field, यानी कि खेत के किनारे कई बार बिजली के तार लगाए जाते हैं ताकि हाथी ना आए, परंतु इन तारों से बहुत तेज मात्रा में बिजली के झटके होते हैं जिनसे हाथी मर जाता है। तो ये भी एक कारण है जिसकी वजह से हाथियों की जनसंख्या पर बुरा असर पड़ रहा है। पांचवा, intrusion of humans in wild life corridor. Wild life corridor होते हैं वन्य जीव गलियारे, जिसमें बहुत बार कोई वन्य जीव आता जाता हो। तो क्योंकि जो जंगल है वो सीमित है, तो अक्सर हम देखते हैं कि कुछ एक स्पेसिफिक रोड या स्पेसिफिक एक रास्ता जीव चुनते हैं एक जंगल से दूसरे जंगल जाने के लिए, इन्हीं को हम बोलते हैं वन्य जीव गलियारे। पर वन्य जीव गलियारे में अक्सर हम देखते हैं कि जीप आती है, बड़े बड़े वाहन आते रहते हैं जो कि जीवों को खतरा पहुँचा सकते हैं। छठा कारण है less compensation to farmers for crop damage by animals, यानी कि जानवरों द्वारा फसल नष्ट होने पर किसान को कम मुआवजा। तो अगर बाय चांस अगर ऐसा देखा जाए कि किसान ने कोई बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण कृषि उत्पाद लगाया हो और उसको हाथी नष्ट कर दे, तो उसके बाद मतलब जानवरों के फसल नष्ट करने के बाद कि, किसान को कोई सरकार की तरफ से राहत या मुआवजा नहीं मिलता। तो इसी के चलते हम देखते हैं कि वो अपना क्रोध इन जीवों पर निकालते हैं, इन जानवरों की पिटाई करते हैं। कई बार लोग पटाखे जलाकर इन जानवरों को भगाते हैं। तो ये बहुत ही दर्दनाक तरीके हैं जिनसे जानवरों को भगाया जाता है और इससे इनकी प्रजातियों पर भी बुरा असर पड़ता है। अब हम समझेंगे कि ये जो वन्य जीव और मानव के बीच का संघर्ष है वो कार्निवोरस यानी कि मांसाहारी जीवों से कैसे जुड़ा हुआ है। तो मांसाहारी जीव आजकल आवास की कमी झेल रहे हैं, तो कई बार आवास के पूर्ण रूप से ना होने के कारण वो अपने जंगल की सीमाओं से बाहर आते हैं और आसपास के जो गाँव होते हैं उनके गाँव, उनमें बसे गांववासियों पर अटैक करते हैं। तो दूसरा है lack of prey in forest, यानी कि जंगल में शाकाहारी जीवों की कमी, क्योंकि मांसाहारी जीव शाकाहारी पर ही निर्भर होते हैं। अगर किसी जंगल में शाकाहारी जीव नहीं है तो शाकाहारी जीवों को खाने के लिए ये जो मांसाहारी जीव है जैसे शेर, वो जंगल से बाहर आएँगे और हो सकता है जंगल से बाहर कोई ऐसा गाँव जहाँ उनको खाने के लिए कुछ मिल जाए, परंतु ऐसी स्थिति में वो इंसानों के पास बहुत आ जाते हैं और किसी गांववासियों पर भी हमला कर सकते हैं। सेकेंड है overgrazing in forest by livestock of local villagers, यानी कि अत्यधिक चराई।
तो ऐसा देखा जाता है कि जो आसपास के स्थानीय समुदाय के लोग हैं, यानी कि जो आसपास के गांववासी हैं, वो कई बार अपने जानवरों को, जैसे कि उनकी गाय, भैंस को, वो जंगल में ले जाते हैं चराई कराने के लिए। पर अगर ऐसे जीव जंतुओं को चराई के लिए एक जंगल में ले जाएँगे तो घास की मात्रा कम होगी। अब घास की मात्रा कम होने से शाकाहारी जीव जंगल में कम हो जाएँगे और शाकाहारी जीवों के कम होने से उन पर जो निर्भर है मांसाहारी जीव, उनकी जनसंख्या पर भी सीधे बुरा असर पड़ता है। चौथा है fuel wood collection in forest by local villagers, यानी कि जंगल से ईंधन की लकड़ियाँ एकत्रित करना। तो कुछ गांववासी जो जंगल के आसपास होते हैं वो जंगल से कुछ ईंधन के लिए लकड़ियाँ कलेक्ट करते हैं और लकड़ियाँ एकत्रित करने से जो वहाँ के पेड़ पौधे हैं वो कम हो जाए, हो जाते हैं। पेड़ पौधों के कम होने से शाकाहारी जीव कम होंगे और फिर इसका असर मांसाहारी जीव पर भी पड़ेगा। पांचवा, hunting of forest herbivores by local villagers, यानी कि स्थानीय लोगों द्वारा कई जगह हम देखते हैं कि शाकाहारी जीवों का शिकार किया जाता है। तो अगर शाकाहारी जीवों का शिकार होगा तो फिर उन पर जो निर्भर है मांसाहारी जीव, उनकी जनसंख्या पर बुरा असर पड़ेगा। छठा, garbage thrown by humans is consumed by herbivores which attack leopards. तो इंसान के द्वारा जो जगह जगह जंगलों में या फिर आसपास के जो गाँव है उनमें जो कूड़ा फेंका जाता है, उन कूड़े पर आते हैं शाकाहारी जीव, जैसे गायें या कोई और शाकाहारी जीव, और उस पर फिर जो मांसाहारी जीव होते हैं वो सूंघते हुए उन पर अट्रैक्ट होते हैं। परंतु इस कारण इंसान और जो मांसाहारी जीव है उनके बीच की जो दूरी है वो कम हो जाती है और हो सकता है वो आमने सामने आ जाए और कोई मांसाहारी जीव इंसान पर हमला कर दे। सातवां है डिफेंस स्ट्रैटेजी। तो कई बार अपने आप को बचाने के लिए भी वन्य जीव आक्रमण करते हैं, जैसे हो सकता है कि कोई शेर अपने बच्चे को बचाने के लिए इंसान पर हमला कर दे। तो अब ये तो हम मानते हैं कि मानव वन्यजीव संघर्ष के कारण काफी हद तक मानव पर भी बुरा असर पड़ता है और वन्यजीव की संख्या भी कम होती जा रही है। तो इस संघर्ष का समाधान भी हमें ढूंढना होगा। तो समाधान नंबर एक यह है कि एफॉरेस्टेशन करने की जरूरत है, यानी कि हमें जंगलों में वृक्षारोपण करने की जरूरत है ताकि वृक्ष लगाने से जंगल का एरिया बढ़े और जो जंगली जीव है वो जंगल में ही रहे, ज्यादा इंसान के करीब ना आए। दूसरा, हमें इंसान की निर्भरता जो जंगलों पर है वो भी कम करने की जरूरत है। इसके लिए हमें चाहिए कि जंगलों में मानव की गतिविधियों को कम किया जाए, यानी कि अभी जो इंसान है वो लकड़ियाँ लेने जंगलों में जाते हैं, कोशिश ये करनी चाहिए कि लोगों को सौर ऊर्जा की तरफ प्रेरित किया जाए और सौर ऊर्जा को बढ़ावा दिया जाए। दूसरा यह है कि जो लाइव स्टॉक के लिए, यानी कि अपने जो पशु हैं उनको चराने के लिए लोग अभी लेकर जाते हैं जंगलों में, उसका भी हमें समाधान ढूंढना चाहिए। तो गाँव में ही जानवरों के चारे की व्यवस्था होनी चाहिए।
और लोगों को कुछ अलग जीविका का साधन यानी कि लाइवलीहुड देनी चाहिए ताकि वो जंगलों में ना जाएँ। तो वन के बाहर आजीविका का प्रयास करना चाहिए। तीसरा ये कि हमें रिस्ट्रिक्ट करनी चाहिए एक्टिविटीज वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर्स में, यानी कि जो वन्य जीवों के गलियारे हैं जिसमें वन्य जीव आते जाते रहते हैं, वहाँ पर इंसान की गतिविधि कम होनी चाहिए ताकि वन्य जीव और इंसान आमने सामने ना आए। चौथा, अगर हमें अपने कृषि के क्षेत्रों को जंगली जीवों से बचाना है तो उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा तेज करंट मारने वाले तार ना लगाने के बजाय सोलर फेंसिंग का यूज़ करना चाहिए। तो खेतों के किनारे सौर ऊर्जा से जुड़े तारों का प्रयोग करना चाहिए। और कई बार हम ये भी देखते हैं कि हाथी जैसे जीव टोबैको यानी कि तंबाकू या मिर्च के पौधों से भी दूर हट जाते हैं। तो ऐसे पौधे हमें लगाने चाहिए खेतों के किनारे, जैसे कि मिर्च या तंबाकू, जिनकी स्मेल या जो सुगंध है वो मतलब हाथियों को पसंद नहीं आती और वो खुद ही वहाँ से चले जाते हैं। पांचवा ये कि हमें किसानों के लिए भी सोचना है। तो अगर बाय चांस कोई जानवर किसान की इतनी मेहनत से लगाई हुई फ़सल को नष्ट कर दे तो उसके लिए सरकार को बेहतर मुआवजा देना चाहिए किसान को। Improve the carnivorous prey base by releasing ungulate, control hunting and improving the habitat. यानी कि हमें यह भी ध्यान देना है कि, कि हर जंगल में अच्छे रूप से शाकाहारी जीव मौजूद हों, उसके लिए हमें अगर हो सके तो शिकार पर भी प्रतिबंध लगाना चाहिए। वन इलाकों को बेहतर बनाने के लिए शाकाहारी जीवों की संख्या बढ़ानी चाहिए और उन पर आश्रित मांसाहारी जीवों की जनसंख्या भी तभी अधिक हो पाएगी। आखिरी ये कि हमें स्ट्रिक्ट विजिलेंस रखना है एनिमल के मूवमेंट पे। अगर कोई एनिमल यानी कि जानवर जंगल से बाहर पाया जाता है तो उसकी गतिविधि पर हमें नजर रखनी चाहिए ताकि वहाँ के आसपास के जो गांववासी हैं वो भी सतर्क हो पाए। जैव विविधता को एक और खतरा है, वो है इन्वेजिव SPECIES यानी कि आक्रामक प्रजातियों से। तो आक्रामक प्रजातियाँ उन प्रजातियों को कहा जाता है जो अत्यंत हानिकारक हो, यानी कि ऐसी प्रजाति चाहे वो जीव हो जैसे मेंढक, चाहे वो पौधा हो, कोई कीड़ा हो, मछली हो, बैक्टीरिया हो, कुछ भी हो, अगर वो जीव स्थानीय प्रजाति नहीं है और उस क्षेत्र की स्थानीय प्रजाति को अत्यधिक नुकसान पहुंचाता है तो उसको आक्रामक प्रजाति कहा जाएगा। तो ये प्रजाति पर्यावरण के लिए तो हानिकारक है ही, परंतु ये प्रजाति आर्थिक रूप से भी बहुत हानि पहुंचाती है और इंसान की सेहत पर भी बुरा असर डाल सकती है। इन प्रजातियों की खास बात यह है कि इनकी प्रजनन प्रक्रिया बहुत तेज होती है और कुछ छोटे ही समय में ये बहुत तेजी से बढ़ जाती है। इसलिए ये देखते हैं कि इनके फैलने का दर बहुत तेज होता है और इसी कारण ये पूरे जंगल को या पूरे क्षेत्र को नुकसान पहुँचा सकती है।
तो एक उदाहरण है विलायती कीकर यानी कि प्रोसोपिस SPECIES. ये जो विलायती कीकर नाम का पेड़ है ये बहुत तेजी से भारत में उग रहा है, परंतु ये पेड़ भारत का बिल्कुल भी नहीं है। जब ब्रिटिश हमारे देश में राज किया करते थे तो उस समय में ब्रिटिशर्स ने जो पेड़ पौधे हैं वो बहुत ज्यादा काटे और ऐसा हो गया कि पूरे देश में काफी सारा जो जंगल था वो खत्म होता चला गया। तो कम समय में ज्यादा जंगल उगाने के चक्कर में ब्रिटिशर्स ने विलायती कीकर नाम की प्रजाति को यहाँ पर उगाना शुरू किया। तो ये तो बिल्कुल साफ है कि थोड़े ही टाइम में एक हरा भरा जंगल उत्पन्न हो गया, परंतु ये जंगल सिर्फ विलायती कीकर का था। जो स्थानीय प्रजाति भारत की थी वो खत्म होती चली गई इस पेड़ की वजह से। तो ये जो पेड़ है ये सीधे रूप से हानि पहुंचाता है कि इसकी जड़ें तेजी से नीचे जाती हैं और जो ग्राउंड वाटर है उसको कम कर देती हैं। साथ ही साथ विलायती कीकर की जड़ों से कुछ हानिकारक रासायनिक पदार्थ निकलता है जिसकी वजह से जो स्थानीय पेड़ पौधे हैं वो उग ही नहीं पाते। यही नहीं, ये प्रजाति को चाहे कितना ही काट लें या इसको हम हटाने के अभी प्रयास कर रहे हैं, परंतु ये फिर से उग जाती है, यानी कि इसकी प्रजनन प्रक्रिया बहुत तेज है, इसीलिए ये पूरे भारत क्षेत्र में बहुत तेजी से फैल रही है। दूसरा उदाहरण है एक जीव का। तो जो इन्वेजिव प्रजाति है या आक्रामक प्रजाति है वो जरूरी नहीं कि कोई पेड़ पौधा ही होगा, हो सकता है कोई जीव हो जो बहुत तेजी से, इतनी तेजी से बढ़ रहा हो कि वहां की जो स्थानीय प्रजातियां उन पर खतरा मंडराए। दूसरा एग्जाम्पल जो हम पढ़ रहे हैं वो है अंडमान निकोबार आइलैंड से। तो अंडमान और निकोबार आइलैंड भारत के साउथ के एरिया में है। इनमें लगभग 300 से भी ज्यादा छोटे-छोटे द्वीप हैं। तो अंडमान निकोबार आइलैंड की खास बात यह है कि यहाँ पर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं, यानी कि सदाबहार जंगल मिलते हैं। सदाबहार जंगल को हम चार भागों में विभाजित कर सकते हैं। नीचे के एरिया में या नीचे के स्तर पर हम देखते हैं कि छोटी-छोटी घासें उगी हुई होती हैं। उससे ऊपर जंगल में अंडर स्टोरी लेयर होती है जिसमें मध्यम ऊंचाई के पेड़ पौधे होते हैं, जैसे पाम, बैम्बू इत्यादि। इससे ऊपर कैनोपी के पेड़ होते हैं। कैनोपी के जो पेड़ होंगे वो एक दूसरे से बहुत चिपके हुए होंगे, जुड़े हुए होंगे और इसी कारण जंगल बड़ा हरा भरा दिखाई देता है। इवन ये जो कैनोपी की जो पेड़ पौधे होते हैं इनकी वजह से धूप भी जमीन तक नहीं पहुंच पाती क्योंकि ये बहुत घना जंगल बना पाते हैं। इसके बाद जो एक और लेयर होती है उसको कहते हैं इमर्जेंट लेयर। इमर्जेंट लेयर में कुछ ही पेड़ होते हैं जो बहुत ऊंचाई के होते हैं और बहुत हाइट के होते हैं, यही इमर्जेंट लेयर बनाते हैं। तो अब हम देख रहे हैं कि ये जो अंडमान निकोबार आइलैंड के सदाबहार वन है इन पर एक बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है और वो खतरा आक्रामक प्रजाति की वजह से है।
तो जब ब्रिटिश हमारे देश में राज किया करते थे, तब ब्रिटिशर्स ने हाथी को अंडमान पर पहुँचाया और वो इसलिए क्योंकि हाथी एक बड़ा जीव है और इस जीव की मदद से बड़े आसानी से पेड़ पौधों को उखाड़ लिया जाता है और कुछ पेड़ पौधे टिम्बर के रूप में भी ब्रिटिश के टाइम में इस्तेमाल होते थे। तो टिम्बर से रेलवे प्लेटफॉर्म बनाए जाते थे और बहुत सारी लकड़ियाँ हम यूज़ करते थे जहाज़ बनाने के लिए। तो अब हम देखते हैं कि ये जो हाथी है आजकल अंडमान में बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। दूसरी जो प्रजाति इस जंगल में आजकल आक्रामक रूप से पाई जाती है वो है स्पॉटेड डियर। स्पॉटेड डियर को भी ब्रिटिशर्स ने ही अंडमान में पहुँचाया था। तो जो ब्रिटिशर्स थे वो हंटिंग के लिए स्पॉटेड डियर का इस्तेमाल किया करते थे। अब स्थिति ये है कि जो अंडरग्रोथ लेयर है वो स्पॉटेड डियर की वजह से कम हो रही है, क्योंकि स्पॉटेड डियर यानी कि ये जो हिरण है ये घास को खाता खा रहा है। अब अत्यधिक मात्रा में स्पॉटेड डियर होने की वजह से इस हिरण ने लगभग सारे ही जो सदाबहार वन है अंडमान के, उनमें जो घास है और छोटे पौधे हैं उनको खत्म कर दिया है। दूसरी दिक्कत इन सदाबहार वनों के लिए आ रही है अंडर स्टोरी लेयर में। तो मध्यम ऊंचाई के जो पेड़ होते हैं जैसे बैम्बू, पाम, ये हाथी के बहुत ही खास पेड़ होते हैं। हाथी इनको बहुत पसंद करता है और इसीलिए जो मध्यम ऊंचाई के पेड़ है वो कम होते जा रहे हैं। इस कारण अब हम देख रहे हैं कि जो हरा भरा जंगल होता था अंडमान का, वो अब उतना हरा भरा नहीं रहा, मतलब वहाँ पर पेड़ों की कमी होती जा रही है। 2004 में अंडमान निकोबार एरिया में एक बहुत बड़ी सुनामी आई। इस सुनामी से जो पूरी आर्थिक व्यवस्था थी उस पर बुरा असर पड़ा। जो लोग कृषि पर निर्भर होते थे वो अब कृषि करने लायक नहीं बचे, क्योंकि जो उनकी ज़मीन थी, उनकी जो मिट्टी थी वो उपजाऊ नहीं बची। वो इसलिए क्योंकि ज़मीन में बहुत ज़्यादा नमक भरा पानी अंदर आ गया। तो सुनामी का प्रभाव सीधे रूप से आर्थिक उन्नति पर पड़ा। अब रोज़गार का क्योंकि और कोई अवसर नहीं था, इसीलिए लोगों ने मछली पालन वाला व्यवसाय शुरू कर दिया। मछली पालने के लिए कुछ मछली के जो सैंपल्स थे वो बंगाल से मंगाए गए। उन सैंपल में एक आक्रामक प्रजाति भी आ गई जिसका नाम है बुलफ्रॉग। इस बुलफ्रॉग की वजह से आज अंडमान एंड निकोबार में बहुत ज़्यादा पर्यावरण को नुकसान पहुँच रहा है। जो बुलफ्रॉग है वो एक ऐसी प्रजाति है जिसकी प्रजनन प्रक्रिया यानी कि मल्टीप्लिकेशन रेट बहुत तेज है। यानी कि एक अगर फ्रॉग है वो हज़ारों नए छोटे-छोटे अंडे पैदा कर सकता है। दूसरी बात ये कि इस जीव की खाने का जो आहार है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि यह सभी जीवों को खा सकता है, चाहे वो मछली हो, मेंढक हो, चिड़िया हो, मुर्गी हो। तो इसके कारण बहुत ज़्यादा आर्थिक उन्नति पर नुकसान पहुँच रहा है। तो मछली पालन पर भी इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है, लोगों का व्यवसाय अब ठप हो रहा है। दूसरा, कुछ लोग मुर्गी पालन करते थे, उनका व्यवसाय भी अब नहीं चल पा रहा। तो बुलफ्रॉग भी एक आक्रामक प्रजाति है, सिर्फ़ यही प्रजाति ज़्यादा मात्रा में देखी जा रही है और सब प्रजातियाँ इससे नुकसान में हैं।
IUCN रेड लिस्ट यानी कि IUCN लाल सूची। IUCN का मतलब है International Union for Conservation of Nature. ये एक अंतर्राष्ट्रीय संस्थान है जो जीव जंतुओं को बचाने के लिए काम करता है। इस अंतर्राष्ट्रीय संस्थान के द्वारा दी जाती है रेड लिस्ट। तो अगर जितनी भी प्रजातियाँ हैं विश्व की, उन पर खतरा मंडरा रहा है तो हमें निरंतर रूप से उन्हें बचाने का प्रयास करना चाहिए। परंतु यह प्रयास तभी मुमकिन है जब हमें पता हो कौन सी प्रजाति अभी विलुप्त होने के कगार पर है और कौन सी अभी ठीक मात्रा में उपस्थित है। तो इसको जानने के लिए IUCN रेड लिस्ट का प्रयोग किया जाता है। IUCN के द्वारा रेड लिस्ट कैटेगरीज दी गई है, यानी कि जितने भी जीव जंतु हैं पृथ्वी के, उनको विभिन्न प्रकार से बांटा गया है। तो जितनी भी पृथ्वी पर उपस्थित प्रजातियाँ हैं, उनको पहले दो रूप से बांटा गया है। एक है इवैल्यूएटेड यानी कि आंकलित, यानी कि ऐसी प्रजातियाँ जिनके, जिनकी शोध किया गया हो, जिनके ऊपर रिसर्च करी गई हो, उनको हम कहते हैं इवैल्यूएटेड। दूसरी वो प्रजातियाँ हैं जिनके बारे में हमें कोई जानकारी अभी नहीं है, क्योंकि उनके ऊपर शोध नहीं किया गया। तो जो आंकलित प्रजातियाँ हैं वो दो प्रकार की होती हैं। एक वो जिनके ऊपर डेटा एडिक्वेट है, यानी कि जो आंकड़े हैं वो पर्याप्त रूप से हमें मिल चुके हैं। दूसरी वो प्रजातियाँ जिनका डेटा डेफिशिएंट है, यानी कि अपर्याप्त है, यानी कि अभी जो शोध करने के बाद हमें आंकड़े मिले हैं वो अपर्याप्त रूप से मिले हैं और और शोध करने की इन पर जरूरत है। तो ऐसी प्रजातियाँ जिनका डेटा एडिक्वेट है, यानी कि पर्याप्त मात्रा में उपस्थित है, तो उनको हम सात रूप से विभाजित कर सकते हैं। पहली कैटेगरी में वो जो प्रजातियाँ अब पृथ्वी पर नहीं है, यानी कि EXTINCT, विलुप्त। दूसरी प्रजातियाँ वो जो जंगलों से विलुप्त हो चुकी है, यानी कि EXTINCT इन वाइल्ड। तीसरी CRITICALLY ENDANGERED, यानी कि अति संकटग्रस्त प्रजाति। चौथी ENDANGERED, यानी कि संकटग्रस्त प्रजाति। पांचवी VULNERABLE, यानी कि संवेदनशील प्रजाति। नेक्स्ट नियर थ्रेटन्ड, यानी कि संकट निकट प्रजाति। और लास्ट में लीस्ट कंसर्न, यानी कि संकट मुक्त प्रजाति। IUCN के द्वारा एक जो पहली कैटेगरी है वो है EXTINCT, यानी कि विलुप्त। विलुप्त का मतलब है कि ऐसी प्रजातियाँ जिनका कोई भी सदस्य धरती के उन इलाकों पे अब ना पाया जाए जहाँ वो प्रजाति पहले पाई जाती थी, तो उस प्रजाति को विलुप्त कहा जाता है। उदाहरण के रूप में हम कह सकते हैं डोडो बर्ड एक विलुप्त प्रजाति है। डोडो बर्ड मॉरिशस की एक क्षेत्र सीमित प्रजाति थी, यानी कि सिर्फ मॉरिशस आइलैंड पे ही मिलती थी। जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, यानी कि औद्योगिकरण बढ़ा, वैसे वैसे इस द्वीप पे कुछ ऐसे जीव आ गए जिन्होंने डोडो बर्ड को बिल्कुल खत्म कर दिया। तो डोडो बर्ड अब इस पूरी पृथ्वी पर कहीं पर नहीं मिलती और ये एक विलुप्त प्रजाति है। दूसरा EXTINCT इन वाइल्ड, यानी कि वन से विलुप्त। ऐसी प्रजातियाँ जो अब जंगल में नहीं मिलती, जंगल से विलुप्त है और सिर्फ अप्राकृतिक स्थान जैसे कि चिड़ियाघर या पालतू रूप में ही पाई जाती है, तो उन्हें हम EXTINCT इन वाइल्ड कहते हैं।
उदाहरण हवाईयन क्रो। हवाईयन क्रो नाम की जो चिड़िया है वो सिर्फ हवाई आइलैंड में मिलती थी अमेरिका के, परंतु अब ये जो प्रजाति है ये जंगल में कहीं पर भी नहीं मिलेगी, क्योंकि इसके सारे ही सदस्यों को शिकार का सामना करना पड़ा। शिकारियों ने इसके सारे सदस्यों को खत्म कर दिया। अब ये जो चिड़िया है ये सिर्फ अमेरिका के कुछ चिड़ियाघर में ही मिलती है, तो ये जंगल से विलुप्त हो चुकी है। तीसरी कैटेगरी है CRITICALLY ENDANGERED यानी कि अति संकटग्रस्त प्रजाति। ऐसी प्रजातियां जिनकी संख्या तेज गति से कम हो रही है। ऐसा मानना है कि पिछले 10 सालों में इनकी जनसंख्या लगभग 90% से ज्यादा कम हुई है, तो उन प्रजातियों को हम CRITICALLY ENDANGERED यानी कि अति संकटग्रस्त कहते हैं। तो ये प्रजातियां विलुप्त होने के कगार पर हैं। उदाहरण इंडियन घड़ियाल यानी कि भारत का एक ऐसा मगरमच्छ जिसको हम घड़ियाल के नाम से जानते हैं, ये विलुप्त होने के कगार पर है। तो ये जो घड़ियाल है ये अत्यंत कम इसलिए है क्योंकि इसका बहुत ज्यादा शिकार हुआ करता था। शिकारी लोग इस घड़ियाल की जो खाल है उसको निकालकर बहुत सारे बैग और बहुत सारे अन्य वस्तुएं बनाते थे। साथ ही साथ ये जो घड़ियाल है ये बिल्कुल साफ पानी पे पाया जाता है। अब क्योंकि साफ पानी देश में है ही नहीं, जितनी भी नदियां हैं वो ऑलरेडी बिल्कुल प्रदूषित हो चुकी हैं। साथ ही साथ जितनी नदियां हैं उन पे हमने बांध बना दिए हैं, जिसके कारण घड़ियाल का जो प्रजनन प्रक्रिया है उस पर बुरा असर पड़ा है। तो घड़ियाल शिकार के कारण, आवास की कमी के कारण कम हो गया और इतना कम हो गया कि अब ये संकट पर है और अति संकटग्रस्त प्रजाति के रूप से जाना जाता है। अगर इसको नहीं बचाया गया तो ये जल्दी विलुप्त भी हो सकता है। दूसरा उदाहरण है इंडियन VULTURE यानी कि भारतीय गिद्ध। तो जो भारतीय गिद्ध है वो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रजाति है क्योंकि ये पर्यावरण को साफ रखने के लिए बहुत ही अहम भूमिका निभाती है। तो भारतीय गिद्ध जितने भी मृत जीव होते हैं उनको खाता है। तो ये जो है स्केवेंजर है यानी कि मृत पदार्थों को, मृत जीवों को खाता है। परंतु अब भारतीय गिद्ध की जनसंख्या बहुत कम हो चुकी है। इसका कारण है बायोमैग्निफिकेशन यानी कि जैव सांद्रता। तो हमने देखा है कि भारत में पहले एक केमिकल का प्रयोग होता था जिसका नाम है डाइक्लोफेनाक। इस केमिकल को गायों और भैंस और अन्य जीवों को दिया जाता था ताकि वो खेत में ज्यादा काम कर पाए। तो डाइक्लोफेनाक जैसे ही इन जीवों की बॉडी में जाता था, शरीर में जाता था, तो ये केमिकल एक तरीके से पेन को या दर्द को कम कर देता था और जीवों को कोई भी हड्डियों का दर्द नहीं महसूस होता था। इसी कारण ये जो जीव थे जैसे गाय, भैंस, ये खेत को जोतने के लिए काम में लिए जाते थे और देर तक ये खेत को जोत पाते थे। अब जैसे ही ये जीव मरते थे तो उनकी जो मृत शरीर है उनको खाने के लिए गिद्ध आते थे। तो जो केमिकल डाइक्लोफेनाक इन मृत जीवों के अंदर था वो अब गिद्ध में चला गया और गिद्ध की जनसंख्या बिल्कुल कम हो गई क्योंकि ये जो केमिकल था एक तरीके से खतरनाक केमिकल था गिद्ध के लिए। तो जब एक जीव से दूसरे जीव में कोई रासायनिक पदार्थ जाता है उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन या फिर जैव सांद्रता। तो इसी कारण जो भारतीय गिद्ध है उसकी जनसंख्या में कमी देखी गई है।
तो अब भारतीय जो गिद्ध है वो CRITICALLY ENDANGERED है, यानी कि अति संकटग्रस्त प्रजाति है। फोर्थ इज ENDANGERED यानी कि संकटग्रस्त। ऐसी प्रजातियाँ जो शिकार, आवास में कमी और अन्य कारणों से विलुप्त होने के कगार पर है, उनको हम संकटग्रस्त कहते हैं। ऐसा देखा गया है कि इन प्रजातियों की जनसंख्या पिछले 10 साल में 70% से भी ज्यादा कम हुई है। तो ENDANGERED यानी कि संकटग्रस्त प्रजाति का उदाहरण है बाघ। भारत में बाघ का शिकार किया जाता है। शिकारी बाघ की खाल को निकालकर बहुत सारी वस्तुएँ जैसे कि बैग और बहुत सारे सौंदर्यता वाले जो वस्तुएँ होती हैं उनको बनाने का प्रयोग करते हैं। इस कारण बाघ की जनसंख्या कम होती जा रही है। साथ ही साथ जंगल जो है हमारे देश में वो भी कम हुए हैं, जिसके कारण बाघ को संकटग्रस्त प्रजाति कहा जाता है। तो इस प्रजाति में बहुत ज्यादा संकट मंडरा रहा है और इसको अगर नहीं बचाया गया तो हो सकता है आने वाले सालों में ये विलुप्त ही हो जाए। एक और उदाहरण है संकटग्रस्त प्रजाति का, वो है एशियाई हाथी। तो एशियाई हाथी एक शाकाहारी जीव है जो भारत में बहुत कम देखा जा रहा है आजकल। तो एशियन हाथी का भी बहुत ज्यादा शिकार होता है। इसके जो दांत होते हैं उससे बहुत सारी वस्तुएँ बनाई जाती हैं, मूर्तियाँ बनाई जाती हैं, जिसके कारण यह जीव कम होता जा रहा है। तो ये जो हाथी का दांत होता है ये ज्यादातर मेल हाथी के पास होता है, इसलिए जो पोचर्स या शिकारी होते हैं वो मेल हाथी को टारगेट करते हैं और मेल हाथी की जो जनसंख्या है वो कम हो रही है और पूरी जो प्रजनन प्रक्रिया है हाथी की उस पर बुरा असर पड़ रहा है। तो स्थिति यह है कि एक संकटग्रस्त प्रजाति है और बिल्कुल विलुप्त होने के कगार पर है। फिफ्थ, VULNERABLE यानी कि संवेदनशील प्रजातियाँ। ऐसी प्रजातियाँ जिन पर आवास की कमी, शिकार और अन्य कारणों से विलुप्त होने का खतरा मंडरा रहा है। जल्द ही ऐसी प्रजातियाँ विलुप्त हो सकती हैं अगर ये खतरा उनके अस्तित्व पर असर करता रहा। तो ये ऐसी प्रजातियाँ हैं जो बिल्कुल कम है मात्रा में और इनकी जो कम होने की दर है वो पिछले 10 सालों में लगभग 50% से अधिक देखी गई है। तो ये संवेदनशील प्रजाति है, इनको भी हमें बचाने का प्रयास निरंतर करना चाहिए। तो उदाहरण के रूप में पूरे विश्व में अगर हम देखें तो चीता एक संवेदनशील प्रजाति है। चीता एक मांसाहारी जीव है जो बहुत तेज गति से दौड़ता है। अब क्योंकि इस जीव का बहुत ज्यादा शिकार हुआ है, इस कारण चीता जो है वो अभी संवेदनशील प्रजाति है और विलुप्त होने के कगार पर है। सेवेंथ, नियर थ्रेटन्ड यानी कि संकट निकट प्रजाति। ऐसी प्रजातियाँ जो अभी विलुप्त होने के खतरे पर नहीं है पर भविष्य में संकटग्रस्त हो सकती हैं, उनको हम बोलते हैं संकट निकट प्रजाति। यानी कि अभी तो इन पर कोई खतरा नहीं है बट हो सकता है भविष्य में ये विलुप्त होने के कगार पर पहुँचे। तो जैसे एक उदाहरण है सेमी कॉलर्ड हॉक का। ये चिड़िया अभी सेफ है, इसकी जनसंख्या ठीक है, परंतु कुछ खतरा भी शुरू हुआ है इसमें, जैसे पेड़ों की जो कमी हुई है, इसके जो घोंसले हैं वो कम होते हो रहे हैं।
तो आने वाले सालों में हो सकता है ये संकट निकट हो जाए, यानी कि संकट के निकट पहुँच जाए और विलुप्ति के कगार पे पहुँच जाए। सेवेंथ लीस्ट कंसर्न यानी कि संकट मुक्त प्रजातियाँ। तो ऐसे प्रजातियाँ जिनकी संख्या अधिक है और उनकी चिंता हमें अभी करने की ज़रूरत नहीं है, उनको हम बोलते हैं संकट मुक्त प्रजाति। जैसे कि मंकी यानी कि ये जो बंदर हैं वो भारत में बहुत ज़्यादा हैं और इनकी जनसंख्या पर्याप्त है, इनकी हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं और ये संकट मुक्त प्रजाति हैं। तो IUCN के द्वारा ये सात कैटेगरी में जीव जंतुओं को बांटा गया है। अगर हमें कुछ संरक्षण के प्रयास करने चाहिए तो वो उन प्रजातियों के लिए करने चाहिए जो बिल्कुल अभी खतरे पर हैं, यानी कि विलुप्त होने के कगार पर हैं, जैसे कि संवेदनशील प्रजाति, संकटग्रस्त प्रजाति और अति संकटग्रस्त प्रजाति। तो हमने देखा कि जैव विविधता कितनी महत्वपूर्ण है, परंतु अभी हम छठे मास एक्सटिंक्शन क्राइसिस यानी कि विलुप्ति वाले संकट की ओर बढ़ रहे हैं। हमारे द्वारा बहुत सारी प्रजातियों को नुकसान पहुँच चुका है, इसलिए हमें ज़िम्मेदारी लेते हुए प्रजातियों को बचाने का या प्रजातियों के संरक्षण का प्रयास करना चाहिए। इस वीडियो में हमने समझा कि Biodiversity को क्या खतरा है। अगली वीडियो में हम समझेंगे कि जैव विविधता या Biodiversity को बचाने के लिए हमें क्या संरक्षण के कदम उठाने चाहिए। साथ ही साथ कुछ ऐसी परियोजनाएँ जो भारत सरकार ने चलाई हैं जीव जंतुओं को बचाने के लिए, जैसे प्रोजेक्ट TIGER, प्रोजेक्ट ELEPHANT.